भू राजनीति यानी जियोपॉलिटिक्स कहते हैं, यहाँ कोई भी देश दोस्त या दुश्मन नहीं होता। सभी निर्णय अपने हितों को ध्यान में रखकर लिए जाते हैं। दोस्त भी अपने हितों के लिए बनते हैं और दुश्मन भी। अब इसका ताज़ा उदाहरण हाल ही में अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स द्वारा पेश किया गया। हाल ही में अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ने एक नया संशोधन बिल पारित किया है। इस संशोधन बिल के तहत भारत को CAATSA के तहत कुछ छूट दिए जाने की बात की गई है। पर यहाँ दिलचस्प बात यह है कि अमेरिका पहले ही साल 2020 में इसी अधिनियम के तहत तुर्की पर कुछ प्रतिबंध लगा चुका है, पर अब अमेरिका भारत को छूट देने की बात कर रहा है। ऐसे में यह मसला काफ़ी दिलचस्प हो जाता है। आज इस वीडियो में हम इसी विषय से संबंधित तमाम पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे, जानेंगे कि आखिर भारत को इतनी छूट क्यों दी जा रही है, अमेरिका भारत को CAATSA अधिनियम के तहत छूट देने की बात क्यों कर रहा है, इसको लेकर जिक्र क्यों किया जा रहा है। साथ ही इस विषय से संबंधित तमाम अन्य पहलुओं का भी विश्लेषण करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी इन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज़ यानी खबर को देखेंगे। इसके बाद जानेंगे कि आखिर ये CAATSA अधिनियम है क्या, इस अधिनियम से संबंधित तमाम पहलुओं को, तमाम प्रावधानों को समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही बाद में जानेंगे कि भारत को इसको, इस पूरे अधिनियम को लेकर भारत के समक्ष क्या खतरा मौजूद था और साथ ही भारत को छूट क्यों दी जा रही है। इसके अलावा इस छूट के क्या मायने हो सकते हैं, छूट के क्या इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं, क्या परिणाम हो सकते हैं, उन परिणामों को भी समझने की कोशिश करेंगे। और साथ ही इस संबंध में हमारे सामने क्या-क्या चुनौतियां आ सकती हैं, क्या-क्या चैलेंजेस आ सकते हैं, उन चुनौतियों पर भी बात करेंगे। अंत में आगे की राह पर बात करेंगे और एक प्रश्न पर भी चर्चा करेंगे। प्रश्न मेंस का है और आप 250 शब्दों में इसे लिखने की कोशिश कर सकते हैं। ये जो पूरा विषय है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 2 से संबंधित है और आप इसे अंतर्राष्ट्रीय संबंध, भारत और उसके पड़ोसी और भारत के हितों पर अन्य देशों की नीतियों और राजनीति के प्रभाव जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की न्यूज़ देख लेते हैं। आज की हमारी जो न्यूज़ है वो इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से है। हमारी खबर है US exempts India from CAATSA, what is it, यानी हाल ही में अमेरिका, अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ने एक बिल पारित किया है, एक संशोधन बिल पारित किया है जो कि भारत को CAATSA के तहत कुछ छूट देने, कुछ वेवर देने की बात करता है, इसका जिक्र करता है। इसको इस पूरे, इस पूरी खबर को लेकर, इस पूरे विषय को लेकर इस न्यूज़ में, इस आर्टिकल में बात की गई है। साथ ही बताया गया है कि आखिर अमेरिका इतनी छूट देने की बात क्यों कर रहा है और इसके क्या परिणाम हो सकते हैं, क्या मायने हो सकते हैं, इसको लेकर इस आर्टिकल में बात की गई है। आगे बढ़ते हैं, हम न्यूज़ की बात की, अब CAATSA को समझ लेते हैं कि आखिर CAATSA है क्या, ये पूरा नियम है क्या। तो CAATSA की फुल फॉर्म की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है countering America's adversaries through sanction act, यानी इस अधिनियम को अमेरिका द्वारा साल 2017 में पारित किया गया था और इस अधिनियम का प्राथमिक उद्देश्य आर्थिक प्रतिबंधों का उपयोग करते हुए, इकोनॉमिक रेस्ट्रिक्शंस का उपयोग करते हुए उन देशों को दंडित करना है, उन देशों को एक एक सबक सिखाना है जो मुख्य तौर पर रूस, उत्तर कोरिया और ईरान से संबंध रखते हैं, उसके साथ ट्रेड करते हैं या उनके साथ एक एक, एक क्लोज रिलेशन रखते हैं। खासतौर पर उन देशों को दंडित करना है इस पूरे इस पूरे अधिनियम का उद्देश्य। कब लाया गया था ये अधिनियम और क्यों लाया गया था? तो आपको याद होगा कि रूस ने साल 2014 में क्रीमिया का अधिग्रहण किया था। इस अधिग्रहण के बाद साल 2016 में अमेरिका में अमेरिकी राष्ट्रपति के चुनाव आयोजित किए गए और इन चुनावों में रूस पर इन चुनावों में हस्तक्षेप करने, इंटरवेंशन करने का आरोप भी लगा। इसके बाद आपको ये भी याद होगा कि सीरियाई युद्ध में कई जानकारों ने रूस पर यह आरोप लगाया था कि रूस इस पूरे युद्ध में हस्तक्षेप करने की कोशिश कर रहा है। इन्हीं तमाम घटनाक्रमों को मद्देनजर रखते हुए साल 2017 में अमेरिकी कांग्रेस द्वारा रूस और कुछ अन्य देशों को सबक सिखाने के लिए, उन पर कुछ प्रतिबंध लागू करने के लिए, उनकी अर्थव्यवस्था को कमजोर करने के लिए इस अधिनियम को पारित किया गया था। इस अधिनियम को साल 2017 में अमेरिकी राष्ट्रपति, अमेरिकी पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में पारित किया गया था। हालांकि दिलचस्प बात यह थी कि खुद डोनाल्ड ट्रंप इस अधिनियम के विरोधी थे। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि यह अधिनियम गंभीर रूप से त्रुटिपूर्ण है। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप को कांग्रेस के दबाव में आकर इस पूरे अधिनियम पर हस्ताक्षर करने पड़े थे। डोनाल्ड ट्रंप के अलावा कई यूरोपीय देश, खासतौर पर फ्रांस और जर्मनी भी इस पूरे अधिनियम का विरोध कर रहे थे। फ्रांस और जर्मनी का कहना था कि यह अधिनियम उनकी अर्थव्यवस्था को नकारात्मक रूप से प्रभावित करेगा और ये पूरा अधिनियम अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का भी पालन नहीं करता है। आपको जान लेना जरूरी है कि रूस और यूक्रेन युद्ध से पहले जर्मनी और जर्मनी और फ्रांस अपनी गैस और तेल की आपूर्ति के लिए प्रमुख तौर पर रूस पर निर्भर थे। हालांकि वो अभी भी अपनी ऊर्जा ज़रूरतों के लिए रूस पर निर्भर हैं, लेकिन ये निर्भरता कुछ हद तक कम हुई है और यूरोपीय संघ ने अपनी निर्भरता को चरणबद्ध तरीके से, फेज आउट तरीके से कम करने की बात की है। इसके अलावा क्या कहता है ये अधिनियम, इस अधिनियम के प्रावधानों की बात करें तो इस अधिनियम की धारा 231 के मुताबिक अमेरिकी राष्ट्रपति को रूस के साथ महत्वपूर्ण लेन देन में संलग्न व्यक्तियों पर प्रतिबंध लगाने का अधिकार दिया गया है। यानी अगर अमेरिकी राष्ट्रपति को लगता है कि किसी देश का कोई व्यक्ति रूस या फिर कुछ अन्य देशों जैसे उत्तर कोरिया, नॉर्थ कोरिया या फिर ईरान के साथ महत्वपूर्ण संलग्न रखते हैं, महत्वपूर्ण संबंध रखते हैं, महत्वपूर्ण लेन देन रखते हैं, तो वो उन पर प्रतिबंध लगा सकते हैं। अब इस पूरे इस पूरे कथन में, इस पूरे स्टेटमेंट में एक शब्द काफी महत्वपूर्ण है और वो शब्द है इंपॉर्टेंट लेन देन, महत्वपूर्ण लेन देन यानी सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन। ये शब्द हमें बताता है कि इस अधिनियम के तहत तहत केवल उन्हीं देशों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है जिनके जिनके रूस के साथ एक एक महत्वपूर्ण लेन देन हो, व्यापक लेन देन हो। यानी इस तरह से अगर किसी देश या किसी व्यक्ति का रूस के साथ सामान्य लेन देन है, एक एक नॉर्मल सा ट्रांजैक्शन होता है, तो जाहिर तौर पर उस नॉर्मल से ट्रांजैक्शन पर कोई भी प्रतिबंध नहीं लगाया जाएगा। प्रतिबंध केवल तब लगाया जाएगा जब वो पूरी ट्रांजैक्शन या ट्रेड काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो और उस ट्रेड से, ट्रांजैक्शन से अमेरिका के हितों पर प्रभाव पड़े, अमेरिका के हितों पर नकारात्मक या प्रतिकूल प्रभाव देखने को मिले।
ये तो हुई क्या हुआ CAATSA के अधिनियम के तहत क्या कहा गया है। इसके अलावा CAATSA के अधिनियम के धारा 235 के तहत 12 तरह के प्रतिबंधों का जिक्र किया गया है और यदि अमेरिका किसी देश पर, किसी व्यक्ति पर इस तरह के इस तरह CAATSA अधिनियम को लागू करता है तो अमेरिकी राष्ट्रपति के लिए अनिवार्य है कि वो उस व्यक्ति पर या उस देश पर कम से कम पाँच प्रतिबंध लागू करें। यानी अगर किसी व्यक्ति पर CAATSA लागू होता है, किसी देश पर CAATSA लागू होता है, तो जाहिर तौर पर कम से कम पाँच प्रतिबंध लागू किए जाएंगे, रिस्ट्रिक्शंस लागू किए जाएंगे। पाँच से ज़्यादा भी लागू किए जा सकते हैं, लेकिन पाँच से कम लागू नहीं किए जा सकते। ये तो हुई CAATSA की बात। अब आगे बढ़ते हैं और भारत को अब तक क्या खतरा था, भारत के ऊपर क्या खतरा मंडरा रहा था, उस खतरे की बात कर लेते हैं। तो हम जानते हैं कि रूस भारत का सबसे महत्वपूर्ण सैन्य भागीदार है, एक पार्टनर है, सबसे महत्वपूर्ण साझेदारों में से एक है। साल 2020 की एक रिपोर्ट बताती है कि भारतीय सशस्त्र बलों में रूसी मूल के हथियारों की हिस्सेदारी 60 से 70 परसेंट के आसपास है। इसी साझेदारी को आगे बढ़ाते हुए अक्टूबर 2018 में भारत सरकार ने एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली की पाँच इकाइयों को खरीदने के लिए रूस की सरकार के साथ पाँच बिलियन डॉलर का एक समझौता किया था। एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली की बात करें तो इस मिसाइल प्रणाली के माध्यम से सतह से हवा में मार करने की क्षमता प्राप्त होती है और इस मिसाइल को मुख्य तौर पर रूस द्वारा डिजाइन किया गया है। इस मिसाइल को दुनिया की सबसे खतरनाक, सबसे लीथल मिसाइल्स में से एक माना जाता है और ये मिसाइल एक ही समय में एक से ज़्यादा टारगेट्स को अप्रोच कर सकती है। जानकार बताते हैं कि इस मिसाइल के माध्यम से 400 किलोमीटर के दायरे के भीतर एक साथ बहत्तर टारगेट्स को अप्रोच किया जा सकता है और उन्हें नष्ट किया जा सकता है। तो इस तरह से आप जाहिर तौर पर इस पूरी मिसाइल की क्षमता को देख सकते हैं और इसी क्षमता की वजह से ये मिसाइल भारत के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण थी। इसी महत्वता को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने साल 2018 में रूस की सरकार के साथ एक समझौता किया था, रूस की कंपनी के साथ एक समझौता किया था। इसी समझौते के बाद भारत पर CAATSA अधिनियम के तहत प्रतिबंध लागू होने का खतरा और ज़्यादा गंभीर हो गया था। लेकिन भारत और भारत सरकार के प्रतिनिधियों द्वारा लगातार इस बात को दोहराया जाता रहा है, भारत द्वारा स्वतंत्र रूप से अपनी विदेश नीति निर्धारित की जाती है और भारत किसी देश के दबाव में आकर अपनी नीति निर्धारित नहीं करता है। यहाँ पर खासतौर पर अमेरिका की बात की जा रही थी, लेकिन इस बयान के बावजूद भारत के प्रतिनिधियों, भारत के लीडर्स और रिप्रेजेंटेटिव्स में ये डर था कि अगर अमेरिका द्वारा CAATSA अधिनियम के तहत प्रतिबंध लागू किए जाते हैं तो ये प्रतिबंध जाहिर तौर पर भारत की अर्थव्यवस्था को, भारत के आम लोगों को प्रभावित करेंगे, आम लोगों की जेब को प्रभावित करेंगे, देश की जीडीपी, देश की विकास दर को प्रभावित करेंगे। लेकिन अब खुशी की बात यह है कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ने जो हाल ही में एक बिल पारित किया है, जो संशोधन बिल पारित किया है, इस बिल को भारत के लिए एक बड़ी जीत बताया जा रहा है। पर अब ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर अमेरिका भारत के सैन्य और आर्थिक हितों को इतनी तरजीह क्यों दे रहा है, इतना महत्व क्यों दे रहा है? आखिर अमेरिका भी भू राजनीति का हिस्सा है, तो अमेरिका अपने जाहिर तौर पर यहाँ पर अमेरिका भी के कुछ हित भी इन्वॉल्व हैं, क्योंकि भू राजनीति में कोई भी काम बिना हितों के नहीं किया जाता, कोई भी काम बिना हितों के साधे नहीं किया जाता। ऐसे में समझ लेते हैं कि आखिर इस पूरे इस पूरे निर्णय में, इस पूरे बिल में अमेरिका के क्या हित मौजूद हैं, अमेरिका के क्या हित इन्वॉल्व हैं, उनकी बात कर लेते हैं। यानी इस पूरी छूट के क्या मायने हो सकते हैं।
इस छूट के मायनों की बात करें तो इस पूरे इस पूरी छूट से संबंधित जो बिल था, जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में बिल पेश किया गया, उस बिल बिल को भारतीय मूल के अमेरिकी सांसद रो खन्ना द्वारा पेश किया गया। रो खन्ना ने इस बिल को पेश करते हुए अपनी स्पीच में कहा कि चीन की बढ़ती हुई आक्रामकता, यानी इंडो पैसिफिक क्षेत्र में जो लगातार चीन की आक्रामकता बढ़ती जा रही है, उस आक्रामकता का सामना करने के लिए अमेरिका को भारत के साथ खड़ा होना चाहिए। यानी इस आक्रामकता का मुकाबला करने के लिए अमेरिका भारत को एक पार्टनर के रूप में देख सकता है। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि इस पूरे बिल के माध्यम से अमेरिका इंडो पैसिफिक क्षेत्र में चीन का मुकाबला करने के लिए भारत को एक सहयोगी के रूप में, एक पार्टनर के रूप में, एक साझेदार के रूप में देख रहा है। और देखे भी क्यों ना, क्योंकि दोनों देश इंडो पैसिफिक क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण साझेदारी, दोनों देशों के बीच एक महत्वपूर्ण भागीदारी मौजूद है। इसके अलावा दोनों देश इस पूरे क्षेत्र को लेकर एक समान विजन भी साझा करते हैं। ये विजन है स्वतंत्र एवं मुक्त इंडो पैसिफिक क्षेत्र को लेकर। दोनों देशों का ये लक्ष्य है कि इंडो पैसिफिक क्षेत्र में नेविगेशन की स्वतंत्रता सुनिश्चित की जाए, व्यापार की स्वतंत्रता सुनिश्चित की जाए और छोटे छोटे देशों को चीन के चंगुल से बचाने की कोशिश की जाए। और यही विजन को लेकर दोनों देश आगे भी बढ़ रहे हैं। इसी वजह से इंडो पैसिफिक क्षेत्र में दोनों देशों की साझेदारी, भागीदारी काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा ये बिल दोनों देशों के संबंधों को और ज़्यादा मजबूत करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है। इसके अलावा और ज़्यादा बात करें तो कई जानकार ये भी मानते हैं कि ये जो नया बिल अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में पारित हुआ है, ये बिल भारत की रणनीतिक स्वतंत्रता की नीति की भी पुष्टि करता है। कैसे पुष्टि करता है? तो भारत इतिहास में लंबे समय से ये इस बात को दोहराता आया है कि भारत स्वतंत्र रूप से अपनी नीति निर्धारित करने के लिए स्वतंत्र है और भारत हमेशा से ही इस नीति का पक्षधर रहा है, एडवोकेट रहा है कि भारत अपनी नीति खुद निर्धारित करेगा और किसी देश के दबाव में नहीं आएगा। और अब हाल ही में ये नया बिल पारित करके अमेरिका जैसी एक बड़ी महाशक्ति ने भी भारत की इस नीति की पुष्टि कर दी है। इसके अलावा कई जानकारों का ये भी कहना है कि भारत पर प्रतिबंध लगाना खुद अमेरिका के हित में भी नहीं था। यानी अगर अमेरिका भारत पर प्रतिबंध लगाता तो ये खुद अमेरिका के हितों के लिए नुकसानदायक हो सकता था। कैसे हो सकता था? तो उदाहरण के लिए साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब भारत ने पोखरण परीक्षण किया था, जब परमाणु परीक्षण किया था, तो इस परीक्षण के बाद अमेरिका द्वारा भारत पर कई तरह के आर्थिक प्रतिबंध लगाए गए थे और इन आर्थिक प्रतिबंधों के चलते भारत और रूस के संबंध और ज़्यादा मजबूत हुए थे। भारत और रूस के संबंधों में कुछ मजबूती देखी गई थी इन आर्थिक प्रतिबंधों के चलते। ऐसे में अगर अमेरिका द्वारा भारत पर नए प्रतिबंध लगाए जाते हैं CAATSA अधिनियम के तहत, तो ये प्रतिबंध जाहिर तौर पर भारत और अमेरिका के संबंधों को प्रभावित करेंगे, नकारात्मक रूप से प्रभावित करेंगे और भारत को रूस की ओर खींच देंगे, रूस की ओर ज़्यादा बढ़ा देंगे। इसकी वजह से भारत और रूस के संबंधों में बढ़ोतरी होगी और भारत अमेरिका के संबंध प्रभावित होंगे। तो ये तो हुआ इसका एक अन्य पहलू। इसके अलावा कई जानकार ये भी कहते हैं कि भारत को इस तरह की छूट की ज़रूरत भी है, भारत इस छूट की नीड में है, भारत के पास इसकी ज़रूरत है। क्यों ज़रूरत है? क्योंकि इंडो पैसिफिक क्षेत्र में चीन की आक्रामकता तेज़ी से बढ़ती जा रही है, चीन का वर्चस्व तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। ऐसे में चीन के इस बढ़ते वर्चस्व का मुकाबला करने के लिए सैन्य स्तर पर भारत को आधुनिक हथियार प्रणालियों की ज़रूरत है। ऐसे में अगर अमेरिका द्वारा भारत को इस, इस पूरे एक्ट के तहत छूट दी जाती है तो भारत नई हथियार प्रणाली खरीद सकेगा और इस पूरे क्षेत्र में चीन का मुकाबला कर सकेगा। इसके अलावा कई जानकार ये भी कहते हैं कि अमेरिका की तुलना में चीन की सैन्य शक्ति तेज़ी से बढ़ रही है और कुछ जानकार तो ये भी मानते हैं कि जल्द ही सैन्य शक्ति के मामले में अमेरिका से आगे निकल जाएगा, यानी चीन जल्द ही सैन्य शक्ति के मामले में अमेरिका से भी ऊपर उठ जाएगा और अमेरिका से भी एक बड़ी शक्ति बन जाएगा। ऐसे में इस पूरे क्षेत्र में चीन का मुकाबला करने के लिए भारत और अमेरिका को एक सहयोगात्मक दृष्टिकोण की ज़रूरत है, एक कोलैबोरेटिव अप्रोच की ज़रूरत है। जाहिर है दोनों देश एक साथ मिलकर जब काम करेंगे तो चीन का मुकाबला करना और भी आसान हो जाएगा। ये तो इस छूट की बात, छूट के क्या मायने हो सकते हैं। चुनौतियों की बात कर लेते हैं, संबंध में हमारे सामने क्या-क्या चैलेंजेस मौजूद हैं, उन चैलेंजेस को समझ लेते हैं। तो सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण चैलेंज यही है कि जो अधिनियम, जो बिल पारित किया गया है, इस बिल में आग्रह शब्द का उपयोग किया गया है, जिसको लेकर कई भारतीय अपनी आपत्ति जता रहे हैं, क्योंकि उनका कहना है कि ये आग्रह शब्द का प्रयोग इस पूरे इस पूरे बिल के तहत इस पूरी छूट की गारंटी नहीं देता है, क्योंकि छूट की गारंटी नहीं दी गई है इस बिल के तहत। छूट की गारंटी कब मिलेगी? गारंटी तब मिलेगी जब अमेरिकी कांग्रेस से बिल पारित हो जाएगा और उसके बाद अमेरिकी राष्ट्रपति भी इस बिल को अपनी मंजूरी दे देंगे। इसके अलावा जो CAATSA अधिनियम है, और CAATSA अधिनियम में केवल अमेरिकी राष्ट्रपति को ही इस तरह की छूट देने की अनुमति दी गई है। तो इस संबंध में ये एक बड़ी चुनौती हो सकती है, क्योंकि इसे एक पहले स्टेप के रूप में देखा जा सकता है, एक प्रारंभिक चरण के रूप में देखा जा सकता है और जाहिर तौर पर हमारे सामने आगे आने वाले समय में और भी चुनौतियां आ सकती हैं। इस संबंध में दूसरी चुनौती ये है कि ये जो नया बिल है, इस बिल में केवल एस फोर हंड्रेड मिसाइल प्रणाली को छूट को लेकर छूट देने की बात की गई है, लेकिन भारत ने रूस के साथ एस फोर हंड्रेड मिसाइल प्रणाली के अलावा कई अन्य हथियारों और आधुनिक प्रणालियों को लेकर भी समझौता किया है, जिसमें A K two zero three assault rifle, परमाणु संचालित पनडुब्बी और ग्रिगोरोविच क्लास फ्रिगेट जैसी आधुनिक प्रणालियां शामिल हैं। ऐसे में भारत को आगे आने वाले समय में इन प्रणालियों के लिए भी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अंत में आगे की राह पर बात कर लेते हैं, निष्कर्ष पर बात कर लेते हैं। तो निष्कर्ष के तौर पर हम कह सकते हैं कि जो हालिया बिल पारित हुआ है, ये बिल भारत के लिए एक बड़ी जीत है, एक बड़ी उपलब्धि है। इस बिल में न केवल भारत को छूट देने की बात की गई है, छूट देने का जिक्र किया गया है, बल्कि इस बिल में यह भी कहा गया है कि अमेरिका को सैन्य स्तर पर भारत की मदद करनी चाहिए, भारत की क्षमता निर्माण में मदद करनी चाहिए, भारत की कैपेबिलिटी को बढ़ाने में मदद करनी चाहिए, ताकि भारत रूस में निर्मित हथियारों पर अपनी निर्भरता को कम कर सके। इसके अलावा भारत और अमेरिका इंडो पैसिफिक क्षेत्र में क्वाड पहल के माध्यम से और पश्चिमी एशिया में आई टू you to पहल के माध्यम से सहयोग कर रहे हैं। क्वाड पहल में भारत और अमेरिका के अलावा जापान और ऑस्ट्रेलिया भी शामिल हैं और आई टी यू टू पहल में भारत और अमेरिका के अलावा इसराइल और यू ए ई भी शामिल हैं। इस तरह से भारत और अमेरिका कई अन्य क्षेत्रों में मिलकर और ज़्यादा सहयोग कर सकते हैं और अपने रणनीतिक संबंधों को और ज़्यादा मजबूत कर सकते हैं।
इसके अलावा जब से रूस यूक्रेन युद्ध की शुरुआत हुई है तब से हम देख रहे हैं कि रूस और चीन के संबंध और ज़्यादा मजबूत होते जा रहे हैं, दोनों देश एक दूसरे के करीब जाते जा रहे हैं। ऐसे में भारत को इस पूरे क्षेत्र में चीन के बढ़ते वर्चस्व का मुकाबला करने के लिए एक सहयोगी की ज़रूरत है, एक पार्टनर की ज़रूरत है, एक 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 भागीदार की ज़रूरत है और अमेरिका इस भागीदार का, अमेरिका इस, इस पार्टनर की भूमिका अदा कर सकता है। ये तो हुई निष्कर्ष की बात, आगे की राह की बात। अंत में एक प्रश्न की बात कर लेते हैं। प्रश्न मेंस का है और आप ढाई सौ शब्दों में इसे लिखने की कोशिश कर सकते हैं। प्रश्न है कि अमेरिका द्वारा CAATSA को लेकर भारत को दी जा रही छूट इंडो पैसिफिक क्षेत्र में भारत के बढ़ते रणनीतिक महत्व को दर्शाता है। कथन का समालोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। यानी इसमें आपको बताना है कि किस तरह से अमेरिका द्वारा CAATSA को, CAATSA के तहत भारत को जो छूट दी जा रही है, ये छूट किस तरह से भारत के इंडो पैसिफिक क्षेत्र में बढ़ते रणनीतिक महत्व को दर्शाती है। साथ ही आपको ये भी बताना है कि अगर ये छूट भारत के रणनीतिक महत्व को दर्शाती है तो आपको उसके पक्ष में तर्क देने हैं, अगर नहीं दर्शाती है तो भी आपको उसके पक्ष में तर्क देने हैं, यानी आपको पक्ष विपक्ष की बात करनी है। इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि रूस द्वारा क्रीमिया का अधिग्रहण किस वर्ष किया गया था। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से जिन भी बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और अगर आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। धन्यवाद।